Welcome back, बहुत बहुत स्वागत है Dr Bhushan Research Lab में। और आज फिर एक तड़कता भड़कता फॉर्मूला लेकर हाजिर हुआ हूं और आज का फॉर्मूला उन लोगों के लिए वरदान साबित होगा जिनके मसूड़ों में सूजन है, जिनके मसूड़ों में से खून निकलता है और जिनको मुंह से स्मेल बहुत आती है। गजब का फॉर्मूला है। कुछ दिन पहले मैंने दांतों के ऊपर ही एक वीडियो डाला था, उसके बाद मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए, व्हाट्सएप पे पर्सनली आए कि ये वाली तकलीफ बहुत ज्यादा है, इसका हल बता दीजिए। और खूबसूरती इस फॉर्मूले की ये है कि ये तीन की तीन चीजें अभी इसी वक्त आपके किचन में मौजूद हैं और उसको बनाना वाकई बहुत आसान है और करना उससे भी आसान। और सबसे बड़ी बात यह है कि विद इन अ वीक वो रिजल्ट आएंगे जो पहले कई महीनों से आपको रिजल्ट नहीं आया होगा। वाकई बड़ा शानदार और गजब का नुस्खा है। कैमरा थोड़ा सा नजदीक कीजिए और हमारे व्यूअर्स को बताइए कि ये शानदार चीज क्या है। बिल्कुल समझ गए होंगे आप। पहली चीज गजब की, जीरा सफेद, ठीक है, सफेद जीरा जो आप आम अपने किचन में यूज करते हैं, राइट। सेकंड चीज है सेंधा नमक, राइट। और तीसरी चीज है प्योर हल्दी, ठीक है। बस ये तीन चीजें, लेकिन गजब कर देंगी, गजब। क्यों? क्योंकि ये आजमाया हुआ फॉर्मूला है, राइट। तो पहली चीज है जीरा। तो आपने सबसे इन, अब देखिए दो चीजें हैं, हल्दी है, नमक है, ये तो सब पिसा हुआ है। हल्दी प्योर लीजिएगा, किसी भी अच्छी कंपनी की ले आइए मार्केट से, राइट। और जीरे को आपने अच्छी तरह से पीस लेना है, एकदम बारीक पीस लेना है और उसके बाद छान लीजिएगा ताकि इसका तिनका वगैरह जो है ना वो आपके मसूड़े पे कहीं आपको तंगी ना करे। बाकी बिल्कुल इसको बारीक करके, और लेना कितना कितना है, हाँ वो भी बता देता हूं आपको। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, मैं आपको ए, एक क्वांटिटी बता दूंगा, बाद में बढ़ाना घटाना होगा तो आप अपने हिसाब से कर लेना। 10 ग्राम लेना है जीरा सफेद और 4 ग्राम लेना है आपने, 4 से 5 ग्राम भी ले सकते हैं सेंधा नमक, और दो, दो ग्राम, दो से 2.5 ग्राम आप ले सकते हैं हल्दी। दैट्स इट, बस 10 ग्राम, 4 ग्राम, 2 ग्राम, ये तीनों चीजों को इसको अलग से पीस के बारीक करके फिर इसमें मिक्स कर लीजिए, राइट। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, अब मैं आपको तरीका बताता हूं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। देखिए ऐसा है, जब ये पाउडर बन जाए तो रात को सोते समय आपने अच्छे से पहले कुरला कर लेना। खाना खाने के बाद जब बिल्कुल फ्री हो जाए, फिर उसके बाद कुछ खाना पीना नहीं है आपने, कुरला करके 2-3 बार 4 बार आपने चुली करके, और उसके बाद थोड़ा सा ये मिक्सचर जो है इसका पाउडर का, ये आपने लेके और अच्छी तरह से दांतों के ऊपर और हल्के हाथ से मसूड़ों के ऊपर इसकी मसाज करनी है। जोर बिल्कुल नहीं लगाना अगर सूजे हुए हैं मसूड़े तो, ठीक है। और अगर सूजे हुए नहीं हैं तो आप तसल्ली से अपने मसूड़ों की मालिश कर सकते हो।
ठीक है। ये आपने कम से कम एक डेढ़ मिनट दो मिनट कर लेना है। एक डेढ़ मिनट के बाद जब कर लिया तो उसके बाद आपने वॉश बेसिन पे खड़े होके मुंह खोल लेना है और इसकी जो लार है ना वो गिराते जाना है नीचे, कम से कम दो तीन मिनट चार मिनट। बाद में मुंह बंद कर लीजिए, अंदर चला जाए थोड़ा बहुत तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। और थोड़ी देर बाद कम से कम पाँच सात दस मिनट के बाद, पाँच मिनट के बाद भी आप गुनगुने पानी से कुरला कर लीजिए रात को सोते समय। पहले हफ्ते में तो आपको वो नज़ारा आएगा मसूड़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको कई महीनों से नहीं आया होगा। और जो मुंह की स्मेल है दूसरे तीसरे दिन से आप कहेंगे वाह मजा आ गया, एकदम से मुंह खुश खुशबू आ गई। आपने वो मिस्टर बीन का वीडियो जरूर देखा होगा जिसमें वो हा, हा, ऐसे ऐसे करता है, तो आपका भी मन करेगा कि मुंह से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, स्मेल चली गई, मैं भी ऐसे करूंगा। वाकई कमाल का और गजब का फॉर्मूला है, आज ही आजमाइए अगर तकलीफ है। तकलीफ नहीं है तो दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सबका भला हो सके, सबका भला हो सके, राइट। बहुत बहुत शुक्रिया अपना प्यार देने के लिए, वीडियो को पसंद करने के लिए और शेयर करने के लिए। Thank you very much, God bless you everyone.